हेलो फ्रेंड्स, तो आज की हमारी कहानी एक अनात लड़की के बारे में है, जो अपने भाई को बचाने के लिए एक शेतान कुईन का सामना करती है, तो चलिए देखते हैं उसकी स्ट्रगल से भरी जर्ने को, और प्लीज सब्सक्राइब बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हमें भी आपका सपोर्ट मिल सकें, तो एक नरेशन हमें एक स्नो क्वीन के बारे में बताती है, जिसने दुनिया को फ्रीज कर दिया है, और इससे लोगों के लाई बहुत डिफिकल्ट हो गई है, तब वैगट नाम के वीजट ने एक मैजिकल मिरर बनाया, जिसमें कोई भी बच्चों को एक स्टोर रूम में छुपा देती है, और हम देखते हैं कि उसका मैजिकल मिरर उसके बेटे के पास गिर गया है, जल्दी ही विंड मोस्टर उन तक पहुंच जाता है, और वैगट और उसकी वाइफ को घेर लेता है, फिर वो बच्चों को ढूंबता हुआ स् और उसे वहाँ से वापस जाना पड़ता है, आगे हम स्नो कुईन को देखते हैं, जिसे लगता है कि अब वो वैगट उसके लिए कोई खत्रा नहीं बन सकता, और वो अपने टॉकिंग मिरर से दुनिया का हाल बताने को कहती है, मिरर उसे बताता है कि वैसे तो आपकी पाव इसको ढून कर लाना होगा, वो उसे एक मैजिकल वाइल देती है, जो वाइरिस के पास जाते ही चमकने लगेगी, और इसे तोड़ते ही विंड मोंस्टर उन्हें वापस कैसल में ले आएगा, और भी उसकी बास समझ जाता है, और एक वीजल का रूप लेकर निकल पड़ता है, आगे का सीन कुछ टाइम बात का है, जहां हम वैगर के बेटे काई को देखते हैं, और पता चलता है कि उसे पेंटिंग्स बनाने का बहुत शोक है, वो अपनी बेहन गर्ड़ा के साथ अनाथाले में रहता है, जहां का वोड़न बहुत ही खडूस है, और बच्चों से जबरदस्ति बहुत काम कराता है, गर्ड़ा के पास लूटा नाम का एक पैट वीजल भी है, लेकिन वो और काई उसे वोड़न से छुपा कर रखते हैं, क्योंकि वो एनिमल्स को बिल्कुल पसंद नहीं करता, इधर आउम भी उन्हें डूंगता हुआ अनाथाले तक आता ह जहां उसकी नजर काई और गर्ड़ा पर पड़ती है, और वो देखता है कि क्वीन की दी हुई वाइल चमकने लगी है, उसे लगता है कि शायर वो वारिस काई ही है, और वो उसके अकेले होने का बेट करने लगता है, तब ही अचानक वोड़न वहां आता है, और उसके हाथ काई की पेंटिंस लग जाती है काई के बोस समझाने पर भी वो उन्हें जला डालता है और कहता है कि इस से तुमारा फ्यूचर नहीं बदलने वाला काई को ये देखकर बहुत दुख होता है और तब ही उसे ओम की आवाज सुनाई देती है जो कहता है कि यहां तुमारी आठकी कोई कदर नहीं करेगा और मैं तुमें एक ऐसी चगा ले जा सकता हूँ जहां तुम अपने लिए बहुत नाम कमा सकते हो काई भी पहले तो एक बोलने वाले वीजल को देखकर चोक जाता है लेकिन उसे लगता है कि शैद ये वीजल ठीक कह रहा है और वो उसकी बात मान जाता है तब ही हम गर्डा को वहां आते हुए देखते हैं और वो छूपकर उनकी सारी बाते सुन लेती है काई भी गर्डा के एक पेंटिंग को अपने साथ ले जाना चाता है लेकिन उम देखता है कि वाइल ने चमकना बंद कर दिया है चेक करते वे वो परदे की ओर गूंता है जहां पर गर्डा चूपी हुई थी और तब ही वो वाइल फिर से चमकने लगती है गर्डा बाहर उन्हें रोकने आती है और इसी चकर में वेगर का मैजिकल मीरर बाहरा गिरता है जिसमें जहाकते ही ओम अपने असली रूप में आ जाता है और वाइल उसके हाथ से छूट जाती है उसके तूटते ही विंड मॉंस्टर एक्टिवेट हो जाता है और उन सब कोड़ा कर अपने साथ कैसल की ओर ले जाने लगता है गर्डा उन्हें रोकने की कोशिश करती है और इसी चकर में और मॉर्वो नीचे गिर पड़ते है और मॉंस्टर काई को अपने साथ ले जाता है गर्डा उम पर बहुत नाराज होती है और पूछती है कि बताओ वो मॉंस्टर मेरे भाई को कहां लेकर गया है ओम ये जानकर हैरान हो जाता है कि वैगड की एक बेटी और भी है और बताता है कि मॉंस्टर काई को लेकर स्नो क्वीन के पास गया है गर्डा उसे इसका कारण पूछती है और रॉम जूट बोलता है कि क्वीन को आर्टिस लोग बिल्कुल पसंद नहीं है लेकिन अगर तुम चाहो तो मैं उसे बचाने में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ वो उसे भी बहला कर क्वीन के पास ले जाना चाहता है और गड़ा भी बिना कुछ सोचे उसकी बात मान जाती है आगे वो सब एक गार्डन में आते हैं और देखते हैं कि इतनी ठंड में भी वहां काफी हर्याली है तब ही गार्डन की केर टेकर रोजी वहां आती है और उसे लगता है कि ये शैद उसकी फ्लावर्स को चुराने आए हैं गड़ा इसके लिए उससे माफी मांगती है और रोजी देखती है ये उसके हाथ लगाते ही flowers फिर से खिल गए हैं और ये देखकर उसे एक idea आता है वो गड़ा को एक deal offer करती है कि अगर वो flowers उगाने में उसकी मदद करे तो वो उसे डेर सारे पैसे देगी लेकिन गड़ा इसके लिए मना कर देती है रोजी भी एक शर्थ पर उसकी बात मान जाती है कि जाने से पहले उसे एक अप चाय पीनी होगी लेकिन ओम देखता है कि रोजी चाय में कुछ ड्रक्स मिला रही है वो गड़ा को इस बारे में वान करता है और गड़ा रोजी से तुरंट उन्हें छोडने को कहती है तब ही वो देखते हैं कि रोजी ने अपने मोंस्टर प्लांट को बुला लिया है और वो लोग उससे बचकर भागने लगते हैं रोजी प्लांट पर बैट कर उनका पीछा करती है और एक बेल से गड़ा को पकड़ लेती है लेकिन ओम तुरंट गार्डन का दर्वाजा बंद कर देता है जिससे रोजी उनका पीछा नहीं कर पाती आगे हम विंड मोंस्टर को देखते हैं जो काई को लेकर कैसल तक पहुँच चुका है और वहाँ उसका सामना स्नो क्वीन से होता है क्वीन को लगता है कि ट्रोल ने अपना काम कर दिया है और वह काई को दिखाती है कि कैसे मेरे दुश्मन फ्रीज हुए पड़े है और अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो तुमारा भी यही हाल होगा फिर वह काई को अपने मीरर के पास लाती है लेकिन मीरर उसे बताता है कि वैगड़ का असली वारिस तो कोई और है और ये सुनकर क्वीन को बहुत गुसा आता है वो काई से पूछती है कि क्या तुमारा कोई और भी भाई बहन है लेकिन काई इससे इंकार कर देता है और कहता है कि मैं इस दुनिया में एकदम अकेला हूँ Queen समझ जाती है कि वो उसे पागल बना रहा है और तब ही उसकी नजर उस पेंटिंग पर पड़ती है जिसमें उसकी बैन Gerda की तस्वीर है और कहती है कि अब मैं उसे कहीं से भी डून निकालूंगी इधर Gerda और रॉम चलते हुए एक केव के पास आते है और रॉम बताता है कि ये मेरे ट्रोल क्लैन का पर्थ प्लेस है वो बताता है कि कैसे एक टाइम पर यहाँ हजारों ट्रोल्स रहते थे लेकिन स्नो क्वीन ने उन्हें करप्ट बना दिया और वो एक दूसरे को मार कर खतम हो गए कहा जाता है कि उनकी सोल्स यहाँ एक लेक में कैद है और जो कोई उसमें जाकता है वो भी इस कर्स का शिकार हो जाता है ये कहकर वो गड़ा से आगे जाने को कहता है और बताता है कि मुझे कुछ देर अपनी फैमिली को याद करना है तब इस नो क्वीन उससे कॉंटेक करती है और कहती है कि तुमें काई की बेहन को भी ढूणना होगा इस पर रोम कहता है कि उसकी चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है क्यूंकि जल्दी ही वो आपके पास कहुंच जाएगी लेकिन क्वीन उसे वोन करती है कि अगर कोई भी गड़ बढ़ हुई तो मैं तुमें भी तुमारी फैमिली की तरह कायब कर दूँगी आगे वो गड़ा को लेकर एक ब्रीच क्रोस करने लगता है लेकिन अचानक उसका पैर फिसल जाता है और उसे बचाने के चकर में गड़ा की नजर उस लेक पर चली जाती है वहां उसे काई दिखाई देता है जो उसे अपने दोस्तों को मारने के लिए कहता है लेकिन गड़ा पार इस कर्स का कोई असर नहीं होता और वो और्म को खीचकर ऊपर ले आती है और्म को विश्वास नहीं होता कि आकिर उसने इस कर्स को कैसे तोड़ दिया लेकिन वो नहीं जानते कि अब उन पर एक और मुसीबत आने वाली है कर्स के टूरते ही वो जगा डहने लगती है लेकिन ये सब किसी तरह बचते हुए वहाँ से बाहर निकलाते है आगे उनका सामना एक बुड़े किंग से होता है जो अपने बेटे और बेटी से बहुत परिशान है चुकि उन दोनों को लगता है कि उनके डैड अब राजा बनने के बिलकुल लायक नहीं है किंग उसे में पैलेस को जलाने की सोचता है जिससे वो और उसके बच्चे खत्रे में पढ़ जाते हैं लेकिन गरड़ा एडवाइजर की मदद से उन्हें बचा लेती है उसकी बच्चों को भी अपनी गलती का एसास हो जाता है और किंकु शोकर गरड़ा को एक स्ले गिफ्ट करता है रास्ते में और मुसे अपनी सिट्वेशन के बारे में बताता है कि कैसे वो खुद भी स्नो कुईन को बिलकुल पसंद नहीं करता लेकिन अगर जिन्दा रहना है तो उसे उसकी बात माननी ही पड़ेगी तब ही उन्हें सामने एक लेड़ी नजर आती है लेकिन पता चलता है कि वो तो एक पाइरेट गैंग की मेंबर है और वो उन्हें पकड़ कर अपने शिप पर ले आते हैं जो कई सालों से समूंद में जमा पड़ा है यहां वो अल्फिदा नाम की गर्ल पाइरेट से मिलते हैं जो असल में कैप्टेन की बेटी है और वो उन्हें से पूछती है कि तुम आकिर इस जगा पर क्या कर रहे हो गर्ड़ा उसे अपनी पूरी स्टोरी सुनाती है कि कैसे वो स्नू क्वीन को रोपने जा रही है लेकिन अल्फिदा कहती है कि तुम उसका मुकाबला नहीं कर पाऊगी और बहतर है कि तुम हमेशा के लिए यहीं रह जाओ क्योंकि वैसे भी मेरा यहां कोई दोस्त नहीं है फिर अलफिदा उसे अपने प्लैन के बारे में बताती है कि कैसे वो एक नया शिप बनाने वाले हैं और इसे उनकी पाइलेट लाइफ फिर से शुरू हो जाएगी इस पर गर्ड़ा कहती है कि शिप बनाने से तुमें क्या ही फायदा होगा क्योंकि समुंद्र तो वैसे भी पूरा जमा पड़ा है अलफिदा भी ये सुनकर सोच में पढ़ जाती है और अपनी मॉम से रिक्वेस्ट करती है कि उन्हें गर्ड़ा को छोड़ देना चाहिए स्नो कैसल में आता है जहां काई निस स्नो क्वीन की एक पैंटिंग बनाई है स्नो क्वीन उसके टैलेंट से बहुत इंप्रेस होती है लेकिन कहती है कि अब मैं तुम्हें अपना टैलेंट दिखाओंगी और ये कहकर काई को फ्रीज कर देती है इधर गर्ड़ा और उसके सा सामना नहीं करना चाहती यहां वो स्नोक मीन के पास्ट के बारे में बताती है कि कैसे वो इर्मा के नाम से पैदा हुई थी लेकिन बच्चमन से ही उसके पास कुछ मैजिकल पावर्स थी जिससे लोगों को डर लगने लगा था और इसलिए उन्होंने इर्मा को कभी मचते थे दुखे होकर एक दिन इर्मा ट्रोल्स की केव में आई और लेक गाउ से विश मांगी कि काश उसके सारे दुश्मन फ्रीज हो जाए लेकिन नफ्रस से उसका दिल कमजोर हो चुका था और इसी वज़ा से टाक पावर्स ने इर्मा की सौल पर कबजा कर लिया और इ कहती है कि ये तुमें सीधा कैसल तक ले जाएगी और गर्ड़ा और उसके साथ ही उसे लेकर निकल पड़ते हैं रास्ते में ओर्म को भी अपनी गलती का एहसास हो जाता है कि उसे गर्ड़ा को स्नो क्मीन के पास नहीं ले जाना चाहिए और वो उसे आगे जाने से रोकने क कोशिश करता है लेकिन गर्ड़ा उसकी एक नहीं सुनती और कहती है कि मुझे तो लगा था कि तुम बदल गए हो लेकिन तुम तो अभी भी एकदम कायर हो और ये कहकर वो और लूटा के लिए ही कैसल की ओर चले जाते हैं अंदर उसे फ्रीज पड़ा हुआ काई नजर आत इस पर स्नो क्वीन कहती है कि उसकी अब कोई जरूरत नहीं है क्योंकि तुम भी अपनी फैमली की तरह फ्रीज होने वाली हो और को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है कि मेरे होते तुम गर्ड़ा को नुकसान नहीं पहुचा सकती और वो उससे रिक्वेस्ट करता है कि गर्ड कभी किसी के दोस्त नहीं बन सकते और तुमें इस धो के बाज से कोई उमीद नहीं रखनी चाहिए फिर वो अपने स्नो जाइंट को समन करती है जिनके साथ कुछ आइस ट्रोल्स भी है और वो गर्ड़ा को पकड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन ओम उन्हें ऐसा नहीं करने देता और वो उनसे बचकर भागने लगते हैं जाइंट्स के अटैक से वो दोनों अलग अलग हो जाते हैं और रोम गर्ड़ा से मीरर रूम में जाने को कहता है फिर आइस ट्रोल से बचने के लिए वो एक बोलर बियर की रूप में आता है और एक एक करके उन ट्रोल्स और चाइंड को नश्ट करने लगता है तब ही उसे रोकने विंड मोस्टर वहां आता है लेकिन ओम के पंच का सामना नहीं कर पाता और तूटकर बिखर जाता है इधर गर्डा क्वीन के मीरर के पास आती है और देखती है कि क्वीन की सारी पावर उसी से आ रही है फिर हम उसे उस मीरर को यूज करने का सही टाइम है स्नौ क्वीन भी उसे खड़ा होते देख बहुत हैरान होती है और तब ही गर्डा अपना मैजिकल मीरर निकालती है जिसमें जाकते ही स्नौ क्वीन फिर से इर्मा के रूप में आ जाती है और कहती है कि अगर मैं मारी गई तो ये लड़क में वापस आ जाता है फिर इर्मा की हेल्प से वो काई को होश में लेकर आते हैं और देखते हैं कि बाहर भी स्नौ मैल्ट होना शुरू हो गई है आगे वो इर्मा को लेकर वहां से निकल जाते हैं और इसी के साथ हमारी ये मूवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आप